Hey guys, welcome back to my channel Sarkari jobs info. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छी होगी। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आज की जो अपडेट मैं आपको बताने जा रही हूँ वो है सीधे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की तरफ से, जिसमें फीमेल्स के लिए बहुत सुनहरा मौका है। Himachal Pradesh state electricity board ने अप्रेंटिस का प्रोग्राम निकाला हुआ है। जो फीमेल्स बीटेक कर चुके हैं सिविल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, उनके लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है कि वो अपनी ट्रेनिंग प्रोग्राम, एक साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम इस गवर्नमेंट सेक्टर में कर सकते हैं। सो ये जो पोस्ट का नाम है वो है HPSEBL apprentice to recruitment 2024, जो कि Himachal Pradesh power sector development programme के थ्रू निकाला गया है, जिसमें ओनली फीमेल्स कैंडिडेट्स को ही एलिजिबल किया गया है और इसमें आपको एक साल से ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा। इसके एक्सटेंशन, इसे आप एक्सटेंड नहीं कर सकते और इसे आप अप्लाई करेंगे ऑफलाइन। और इसकी डेट स्टार्ट हो चुकी है 6 मार्च 2024 से। लास्ट डेट है इसकी 15 मार्च 2024। सिलेक्शन मोड है इसका इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। कोई फ़ीस नहीं ली जाएगी क्योंकि इसमें डायरेक्ट इंटरव्यू ही होगा। बात करें एज लिमिट की तो 18 से 30 साल इसकी उम्र रखी गई है, जो कि काउंट होगी 1 जनवरी 2024 से। रिलैक्सेशन की बात करें तो S T, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी को 5 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। पोस्ट नेम की बात करें तो जिन लोगों ने बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स में कर रखी है उन्हें 20 पोस्ट रखी गई है इलेक्ट्रिकल में, और जिन लोगों ने बीटेक की है सिविल इंजीनियरिंग में उनको सिविल में 8 पोस्टें रखी गई हैं। और जो फीमेल कैंडिडेट्स एचआर कर चुकी हैं, एमबीए कर चुकी हैं, एचआर ह्यूमन रिसोर्स में उनकी 5 पोस्ट रखी गई हैं। फाइनेंस एंड अकाउंट में भी 5 पोस्ट है। जो लोग फुल टाइम सीए के पास काम करते हैं या फिर जिन्होंने एमबीए कर रखी है, एमकॉम कर रखा है, वो इसमें एलिजिबल हैं। लॉ स्टूडेंट्स जो कि अपनी लॉ डिग्री पूरी कर चुके हैं, ठीक है, उनके लिए 2 पोस्टें रखी गई हैं। स्टाइफंड की बात करें तो इसमें 9000 पर मंथ आपको स्टाइफंड दिया जाएगा इस पूरे एक साल के ड्यूरेशन में, without any H R A, D R A, ना ही कोई एकोमोडेशन मिलेगा आपको, ठीक है। सो ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है कि आपको इसमें गवर्नमेंट सेक्टर में एक ट्रेनिंग प्रोग्राम करने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है। आप लोगों को इसे ज़रूर फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। इसे अप्लाई करने के लिए एक ऑफिशियल लिंक हम आपको दे रहे हैं, वहाँ से आपने इनका डॉक्यूमेंट प्रिंट आउट निकालना है और इसे फिल करना है, सारे फ़ोटो लगाकर डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करके उसमें डाल के और इसे सेंड कर देना है। इनके नोटिफिकेशन आप ज़रूर रीड कीजिएगा, उसके थ्रू आपको काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा।
HPSEB इनकी जो साइट है वहाँ से आप इनकी नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली आप अपना फॉर्म फिल कीजिएगा और कोई गलती ना कीजिएगा, इसमें गलती का चांस नहीं है, और इसे सेंड कर दीजिएगा। सो ये थी आज की बहुत ज़बरदस्त अपडेट। जो लोग अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम करना चाहते हैं गवर्नमेंट सेक्टर में ही, उनके लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि उनको एक मार्क लग जाएगा कि आपने अच्छी जगह से अपनी ट्रेनिंग पूरी की है। So that's all about today's video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुँचे। Thanks for watching.